हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एनिमे की इस दुनिया में। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग पिछले एपिसोड के एंड को दिखाने से होती है, जहां पर क्रिश को समझ नहीं आ रहा था कि इतने सारे स्पेल कास्ट करने के बाद भी अल्टो और वर्मेल के पास इतना माना आया कहां से। इतना सोचते ही वो उन दोनों के ऊपर अपने फायर बॉल से अटैक करती है, जिसे देखकर अल्टो भी एक बड़े से आइस ब्लॉक उसकी तरफ फायर करता है और उन दोनों की पावर्स टकराने के कारण वहाँ पर आइस के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। फिर धुआं सेटल होने के बाद क्रिश देखती है कि स्टेज पर दोनों में से कोई भी नहीं होता है। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वे लोग अचानक से गायब कहाँ हो गए, लेकिन तभी वर्मेल उसके ऊपर छलांग लगाती है और उसने अल्टो को पकड़ा हुआ होता है। तो वहीं इस तरफ छोटू रेक्स से कहता है कि तुम्हें सच में उन दोनों का मैच नहीं देखना है, जिस पर रेक्स कहता है कि हाँ नहीं देखना है, एक परसेंट एक परसेंट भी चांस नहीं है कि अल्टो क्रिश से जीत पाएगा। मगर इस तरफ अल्टो क्रिश के ड्रैगन के ऊपर छलांग लगाकर उसके गले के ऊपर अपना आइस रख देता है और ये सीन देखकर नीचे सारे स्टूडेंट झूम उठते हैं क्योंकि अल्टो ने क्रिश को हरा दिया होता है। ये हिस्ट्री में पहली बार हो रहा है कि किसी जूनियर ने अपने सीनियर को हराया है। तभी सीन कट होता है और हम देखते हैं कि अल्टो की क्लास की लगभग सारी लड़कियां अल्टो को घेर कर उसकी तारीफ करने लगती हैं कि तुम कितने पावरफुल हो, तुमने तो student council member gold square वाली क्रिश को हरा दिया। तो वहीं इधर ये सब देखकर लीलिया आंख बबूला हो रही थी और वो उन सभी लड़कियों को अनाप शनाप बोलने लगती है, यहाँ तक कि वो तो एक पत्थर उठाकर उनका सर फोड़ने के लिए भी तैयार थी। वो तो मार्कस की सर्वेंट ने उसे पकड़ के रखा हुआ था, वरना भाई आज तो यहाँ पर तलवारें चल जाती, तलवारें सारे सर धड़ से अलग हो जाते। तभी प्रोफेसर ऑब्सिडियन अल्टो को आवाज लगाते हैं, जिन्हें देखकर सारी लड़कियां उनके पास जाकर कहती हैं कि अल्टो काफी शानदार है सर, उसने अभी अभी स्टूडेंट काउंसिल प्रेसिडेंट क्रिश को डुएल चैलेंज में हराया है। जिस पर प्रोफेसर कहते हैं कि हाँ मैंने भी वो डुएल देखा है और अल्टो मानना पड़ेगा क्रिश के इतने टफ होने के बावजूद भी तुमने उसे हरा दिया। जिस पर अल्टो कहता है अरे नहीं नहीं, मैं अब इतना भी खास नहीं हूँ। तो प्रोफेसर कहते हैं कि देखो वो सब तो ठीक है, लेकिन तुम्हें ऐसे अपने सीनियर को डुएल के लिए चैलेंज नहीं करना चाहिए। इस बार तो तुम जीत गए, लेकिन क्या होता अगर तुम हार जाते, वो लोग तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकते थे, इसीलिए ऐसी बेवकूफी दोबारा मत करना और हाँ अपना ख्याल रखो। इतना कहकर प्रोफेसर वहां से जाने लगते हैं और सारी की सारी लड़कियां भी उनके पीछे पीछे निकल जाती हैं। ये क्या बात हुई भाई, अभी तो इसके पीछे ना अब उनके पीछे, कुछ भरोसा नहीं हो इनका, कुछ भरोसा नहीं। ये देखकर लीलिया कहती है कि प्रोफेसर काफी ज्यादा कूल है और इसी वजह से सारी लड़कियां उनके पीछे दीवानी हैं। जिस पर अल्टो कहता है कि इसका मतलब तो प्रोफेसर तुम्हारे ही टाइप के हैं लीलिया। ये सुनकर तो लीलिया का एक बार फिर से पारा चढ़ जाता है और वो अल्टो को ऊपर उठाकर कहती है कि आज के बाद कभी भी मेरे से ऐसी बात मत करना, समझ गए तुम।
तो वहीं दूसरी तरफ हम क्रिश को झाड़ू लगाते हुए देखते हैं। तभी रेक्स आकर उससे इन सब का कारण पूछता है। तो क्रिश कहती है कि रूल्स के हिसाब से जो भी डुएल हारता है उसे झाड़ू पोछा करना पड़ता है, और मैं कैप्टन हूँ तो क्या हुआ, मैं भी रूल्स को फॉलो करती हूँ। साथ ही में वो उससे माफी भी मांगती है उसे पीटने के लिए। हाँ ये लड़कियों का अच्छा है, पहले पीट दो अच्छे से और फिर माफी मांग लो। लेकिन रेक्स हमारे जैसा गधेड़ा नहीं है, वो ऐसा नहीं सोचता है। ये सुनकर रेक्स तो उसके हाथ से झाड़ू लेकर खुद झाड़ू लगाने लगता है और इससे हम समझ सकते हैं कि शायद वो क्रिश को पसंद करता है, इसीलिए तो उसके बदले में उसका काम कर रहा है, वरना क्यों करता है, क्यों है कि नहीं। तो वहीं रात होने पर अल्टो जब शांति से सो रहा था तभी वर्मेल आकर उसे किस करने की कोशिश करती है, लेकिन इससे पहले ही अल्टो की नींद खुल जाती है और वो वर्मेल पर चिल्लाने लगता है कि सुनो, तुम्हें ऐसे सोते टाइम मेरे साथ ये सब नहीं करना चाहिए। जिस पर वर्मेल बिगड़े हुए मुंह से कहती है कि क्या अब तुम्हें मेरी किस पसंद नहीं है? जिस पर अल्टो कहता है कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन हमारे में जब भी हम किसी को प्यार करते हैं तब हम उसे किस करते हैं। जिस पर वर्मेल उसके कान के पास आकर कहती है, अच्छा ऐसी बात है, तो ये डीमन तुमसे काफी ज्यादा प्यार करती है। इतना कहते ही वो एक बार फिर उसके ऊपर छलांग लगा देती है, मगर क्या करने के लिए? राम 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 राम, मैं तो कुछ नहीं बोलूं भाई। तो वहीं अगली मॉर्निंग बेचारे अल्टो का चेहरा पूरी तरीके से उतरा हुआ था, क्योंकि रात भर उसे वर्मेल ने सोने ही नहीं दिया और रात की बात तो याद करके अभी भी उसका चेहरा लाल हो जाता है। लेकिन तुरंत बाद वो इन सारी बातों को इग्नोर करके क्लास के लिए निकल जाता है। और फिर क्लास खत्म होने के बाद वो प्रोफेसर ऑब्सिडियन से पूछता है, प्रोफेसर मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ, क्या कभी कोई डीमन किसी इंसान के प्यार में पड़ सकता है? जिस पर प्रोफेसर कहते हैं कि ये काफी अच्छा टॉपिक है, लेकिन मुझे पता नहीं था कि तुम इतने रोमांटिक निकलोगे अल्टो। जिस पर बेचारा अल्टो शर्मा जाता है और लाल टमाटर बन जाता है। और फिर प्रोफेसर एक बुक निकालकर अल्टो को बताते हैं कि इतिहास में ऐसी कई महिलाएं हैं जिन्होंने डीमन बच्चों को जन्म दिया है और सकबस डीमन के बारे में तो काफी ज्यादा कहानियां प्रचलित है। जिसे सुनकर अल्टो उनसे पूछता है कि क्या कोई सकबस डीमन किसी इंसान के प्यार में पड़ सकती है? जिस पर प्रोफेसर कहते हैं कि हाँ ऐसा हो सकता है। जिसे सुनकर अल्टो मन ही मन मुस्कुराने लगता है, लेकिन अगले ही पल प्रोफेसर उसके सारे अरमानों को तोड़ते हुए कहते हैं कि हाँ ऐसा हो तो सकता है, मगर वो सिर्फ उसका माना लेने के लिए। जिसे सुनकर बेचारे अल्टो के तोते उड़ जाते हैं। अच्छा, अरे यार। इसके बाद रात में डिनर के दौरान वर्मेल देखती है कि अल्टो उसकी प्लेट में रखा हुआ खाना नहीं खा रहा है और इसीलिए वो उससे पूछ बैठती है कि क्या तुम्हें कोई प्रॉब्लम है, क्योंकि मैं कब से देख रही हूँ कि तुमने एक निवाला तक नहीं खाया है। जिस पर अल्टो हिम्मत करके घबराहट भरी आवाज में उससे पूछ लेता है कि क्या तुम मुझे सिर्फ मेरे माना के लिए पसंद करती हो? जिस पर वर्मेल कहती है कि ये कैसा क्वेश्चन है। तो अल्टो कहता है कि क्या तुम यूनिवर्सिटी में सिर्फ इसलिए रह रही हो ताकि तुम मेरा माना ले सको, और प्लीज मुझे सच सच बताना। जिसे सुनकर वर्मेल उसे गले लगा लेती है और कहती है, क्या यार तुम इतनी सी बात के लिए तब से परेशान थे और तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं सिर्फ इसी वजह से तुम्हारे साथ में हूँ? जिस पर अल्टो कहता है, क्योंकि तुम हर बार मेरे ऊपर जंप करके मेरा माना लेती हो, जैसे कल रात तुमने लिया था। जिस पर वर्मेल कहती है, अरे यार तुम्हें तो पता ही है कि मुझे इस वर्ल्ड में सरवाइव करने के लिए तुम्हारे माना की जरूरत है, अगर मैं ऐसा नहीं करूंगी तो मैं यहाँ पर टिक नहीं पाऊंगी। जिस पर अल्टो कहता है कि हाँ वो बात मैं जानता हूँ, और वो आगे भी कुछ कहने वाला था कि इससे पहले एक बार फिर वर्मेल उसे किस कर लेती है। जिस पर अल्टो कहता है, छोड़ो मुझे, देखो इस बार भी तुमने वैसा ही किया। लेकिन तुरंत बाद उसे समझ में आता है कि वर्मेल ने उसका माना लिया ही नहीं था। जिस पर वर्मेल कहती है कि तुमने ही तो कहा था कि हम उसे ही किस करते हैं जिसे हम प्यार करते हैं। अब इतनी प्यारी बात सुनकर तो अल्टो कुछ नहीं कह पाता है। इसके बाद अगले दिन एक बार फिर अल्टो की मुलाकात प्रोफेसर ऑब्सिडियन से होती है। वो अल्टो से पूछते हैं कि कल तुमने मुझसे वो क्वेश्चन क्यों पूछा था, जिस पर बेचारा अल्टो घबराहट के मारे कुछ नहीं कह पाता। लेकिन प्रोफेसर कहते हैं कि कल जब तुम मुझसे मिलकर वापस गए थे तो ऐसा लग रहा था मानो तुम अपनी आखिरी सांसें गिन रहे हो। आज तुम्हें खुश देखकर मुझे काफी ज्यादा खुशी हो रही है। इसके बाद प्रोफेसर ऑब्सिडियन एक लड़की को अपने ऑफिस में बुलाकर कहते हैं कि मुझे तुमसे कुछ करवाना है और वो सिर्फ तुम ही कर सकती हो। जिसे सुनकर वो लड़की प्रोफेसर के गले लगकर कहती है कि प्रोफेसर मैं आपको काफी ज्यादा लाइक करती हूँ। अरे ये तो कुछ और ही हो गया यार। जिसे सुनकर प्रोफेसर ऑब्सिडियन उसे आई लव you to कहते हैं, लेकिन उनके दूसरे हाथ में ना एक ब्लैक कलर का बड़ा सा इंजेक्शन होता है और अगले ही पल हम एक रूम में से धुआं निकलते हुए देखते हैं, क्योंकि वो रूम पूरी तरीके से आइस में जम चुका था और उसके सेंटर में वही जमी हुई लड़की पड़ी हुई थी और वो अभी भी जिंदा थी, जिससे हम समझ पाते हैं कि ये जरूर प्रोफेसर ऑब्सिडियन ने ही किया होगा। अरे बारह, ये प्रोफेसर ऑब्सिडियन तो मेरे को कुछ ठीक नहीं लग रहा दोस्तों। और फिर ये बात पूरे एकेडमी में फैल जाती है। तभी सीन स्टूडेंट काउंसिल ऑफिस की तरफ शिफ्ट होता है, जहां पर चेयर नाम की लड़की चश्मिश को इस लड़की की रिपोर्ट देती है, जिससे चश्मिश को पता चलता है कि वो लड़की आइस मैजिक का यूज कर सकती थी। आगे चेयर बताती है कि विटनेस के हिसाब से रूम के दरवाजे को तोड़ने के लिए पांच लोग लगे थे और उसके बाद भी दो घंटे लगे उस लड़की को रूम से बाहर निकालने के लिए, क्योंकि रूम में काफी ज्यादा आइस की लेयर थी। जिसे सुनकर चश्मिश कहता है कि जहां तक मुझे पता है इस लड़की के पास इतना माना नहीं है कि वो पूरे रूम को इतनी जल्दी आइस में कवर कर सके। आगे चेयर कहती है कि ये फोर्थ आइस मैजिक यूज करने वाली लड़की है जो ऐसे इंसिडेंट की वजह से कोमा में गई है। ये कोई कोइंसिडेंस तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता है, इसके पीछे जरूर किसी और का हाथ है। हमारी प्रेसिडेंट भी इस न्यूज़ के कारण काफी ज्यादा परेशानी में है, जिस पर चश्मिश कहता है कि परेशानी में तो है लेकिन ज्यादा सबूत ना होने की वजह से हम भी कुछ नहीं कर सकते हैं। जिस पर चेयर फिर से कहती है कि तुमने सुना नहीं, हमारी प्रेसिडेंट काफी ज्यादा परेशानी में है। जिस पर चश्मिश कहता है कि ठीक है, मैं प्रॉमिस तो नहीं कर सकता हूँ, लेकिन मैं इस बारे में जरूर कुछ करूंगा। और यह सुनकर चेयर वहां से चली जाती है और उसके जाने के बाद चश्मिश कहता है कि वो प्रेसिडेंट के पीछे पूरी पागल है। तो वहीं इस तरफ अगली क्लास में एक छोटी सी प्रोफेसर सभी स्टूडेंट्स को अपनी अपनी कॉन्ट्रैक्ट स्पिरिट पर एक रिपोर्ट लिखने के लिए कहती है, जैसे कि उनकी हाइट, उनका वेट, उनका बर्ताव, उन्हें कौन सा फूड पसंद है वगैरह वगैरह। और यह सुनकर अलोटो की आंखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं, लेकिन वर्मेल काफी ज्यादा खुश होती है और इसी के कारण घर आने पर वो अलोटो को काफी ज्यादा टीज भी करती है। और ये सब खिड़की के बाहर से लीलिया की कॉन्ट्रैक्ट स्पिरिट देख रही थी। साथ ही में हम देखते हैं कि लीलिया अपने साथ मार्कस की सर्वेंट को भी लेकर आई थी, ये देखने के लिए कि अल्टो वर्मेल का मेजरमेंट लेता कैसे है। और ये सब कहते हुए तो वो ऐसा बिहेव कर रही थी मानो वो अल्टो की लाड़ी हो। ये लाड़ी क्या होता है भाई? राजस्थान में ना दुल्हन को लाड़ी कहते हैं। और तभी उसकी कॉन्ट्रैक्ट स्पिरिट उसके पास आकर उसने रूम में जो कुछ भी देखा वो सब बताती है, जिसे सुनकर लीलिया आग बबूला होकर झाड़ियों में मुक्के मारते हुए कहती है कि देखना एक दिन ना मैं उसे सबके सामने एक्सपोज करके रहूंगी। तू ना आग बबूला ही होती रहेगी जिंदगी भर, तू कुछ नहीं कर पाएगी, देखना वो उससे शादी कर लेगी और बच्चे पैदा हो जाएंगे। इसके बाद एपिसोड के अंत में हम देखते हैं कि किसी ने क्रिश और उसके खतरनाक ड्रैगन को जमीन पर पटक दिया होता है और ऐसा करने वाला और कोई नहीं बल्कि रेक्स था और उसका ड्रैगन भी काफी अजीब तरीके से अपग्रेड हो चुका था। और बस इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है।